Hello student, welcome to the Saint Thomas High School online classes standard fourth subject Hindi. बच्चों, आज के इस वीडियो में हम हमारे जो आगे चैप्टर पढ़ा था उसकी एक्टिविटी का अभ्यास करेंगे। यहाँ पे दिए गए हैं शब्द अर्थ, वर्ड मीनिंग। ठीक है बच्चों, चैप्टर नंबर नाइन का जो हमने पहले अभ्यास कर लिया है उसका वर्ड मीनिंग है पेज नंबर फोर्टी टू। तो बच्चों यहाँ पे लिखा है रेल, रेल यानी ट्रेन, पटरी, पटरी यानी ट्रैक, आगे, आगे यानी फर्स्ट, सबकी, सबकी यानी ऑल, एक दूजे यानी ईच अदर, पीछे, पीछे यानी लास्ट, बढ़ाना यानी इंक्रीज, इंक्रीज, सिटी, सिटी यानी विसल। ठीक है बच्चों, सिटी, यहाँ पे सिटी का मीनिंग शहर नहीं, विसल होता है, जो आप बजाते हो ना वही। हाँ, अब फर्स्ट एक्टिविटी है पढ़ो, समझो और जोड़कर लिखो। Read, understand, join and write. तो यहाँ पे जो अलग अलग लेटर दिया गया है उसे इकट्ठा करके एक वर्ड्स बनाना है। यहाँ पे दिया है र प्लस ए प्लस ल यानी रेल, ख प्लस ए प्लस ल खेल, ब प्लस ए प्लस ल बैल, त प्लस ए प्लस ल तेल, ड प्लस ए प्लस र देर, ब प्लस ए प्लस बैर, श प्लस ए प्लस र शेर, ड प्लस ए प्लस र ढेर। अब देखते हैं नया, एक नया शब्द बनाओ और लिखो। Make new words and write. तो बच्चों यहाँ पे सर्कल में जो एक लेटर दिया है ला, वो सेम रहेगा, और यहाँ पे जो अलग अलग लेटर दिए गए हैं उसके साथ हमें ला मैच करके वर्ड बनाना है। बेला, केला, ठेला, मेला, देर, शेर, शेर और बेर। ठीक है बच्चों, बच्चों इसकी पीडीएफ फाइल आपको मिल जाएगी। पीडीएफ फाइल में से आप ये पूरी एक्टिविटी अपनी टेक्स्ट बुक में और नोटबुक में भी लिखना है। ठीक है बच्चों, ए की जगह तीसरी एक्सरसाइज तीसरी एक्सरसाइज है ए की जगह पर ए यानी मात्रा। यहाँ जहाँ भी ए लिखा है वहाँ पे हमें ए निकाल के उसकी मात्रा जो है वो लिखनी है। मात्रा ए की मात्रा लगाकर शब्द बनाओ। तो यहाँ पे लिखा है म ए ला यानी मेला, ख ए त यानी खेत, क ए ला यानी केला, द ए श यानी देश, ज ए ब यानी जेब, र ए त यानी रेत, प ए ड यानी पेड़, स ए ब यानी सेब। चौथी एक्सरसाइज, समान तुक वाले शब्द बनाओ। समान तुक वाले यानी सेम राइम्स वाले। Okay, make rhymes rhyming words यानी हमें पीछे का जो लेटर है, पीछे का जो लेटर है वो सेम रखना है, आगे का लेटर बदलना है, लेकिन मात्रा वहीं पे रहनी चाहिए। जे, जैसे यहाँ पे दिया है बेल तो खेल, तेल झेल, बेल खेल तेल झेल, मेला केला बेला चेला, शेर पेर देर बेर। चित्र को देखो और एक ही मात्रा लगाकर शब्द पूरे करो। चित्र को देखो और एक ही मात्रा लगाकर शब्द पूरे करो। तो यहाँ पे चित्र कौन सा है? ये शेर का, तो श के ऊपर एक ही मात्रा आएगी। ये भेड़, तो भ के ऊपर एक ही मात्रा आएगी। ये क्या है? सेब, तो स के ऊपर एक ही मात्रा आएगी। ये क्या है? केला, तो क के ऊपर एक ही मात्रा आएगी। ये क्या है? मेज, तो म के ऊपर एक ही मात्रा आएगी। ये क्या है? पेड़, तो प के ऊपर एक ही मात्रा आएगी, पेड़। अब छठी एक्टिविटी है, एक ही मात्रा वाले चार शब्द लिखो। राइट फोर वर्ड्स विथ मात्रा ऑफ ए। तो यहाँ पे मैंने लिखा है रेल, मेला, बेला और केला। तो बच्चों आज के यह हिंदी का हमारा नाइन्थ जो चैप्टर है उसकी एक्टिविटी का आज हमने अभ्यास किया और और भी दो पेज की एक्टिविटी है वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे।
तो बच्चों, आज के लिए बस इतना ही। अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। और हाँ बच्चों, होमवर्क में ये दोनों पेज आपको अपनी टेक्स्ट बुक और नोटबुक दोनों में लिखना है one one time. Text book में सभी एक्टिविटी फिलअप करनी है और जितना भी यहाँ पे टेक्स्ट बुक में दिया गया है मीनिंग वर्ड्स और वन टू सिक्स एक्सरसाइज वो सब आपको लिखनी है नोटबुक में। और हाँ, फिफ्थ जो एक्सरसाइज है ये वाली, इसके आपको चित्र ड्रॉ, पिक्चर ड्रॉ नहीं करना है नोटबुक में, सिर्फ ये वर्ड्स लिखना है, ठीक है। ये चित्र है वो आपको ड्रॉ नहीं करना है, वो ड्राइंग नहीं करना है नोटबुक में, सिर्फ इसके जो लेट वर्ड्स है वही लिखना है, ठीक है। तो ये छः छः एक्टिविटी आपको नोटबुक में लिखने के हैं होमवर्क में, ठीक है बच्चों। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Bye bye.